जैसी राम, जैमामुंडमालिनी, मैं योगी सी प्रकाशनात, तौंत्रोगुरी चैनल में अब सभी का फिर से एक बस्वागत करता हूँ, बिशे है बाबा भूतनात के सक्तिसाली बशीकरन मंत्र, अद्भूत ये मंत्र, आप लोग जब मंत्र को देखेंगे, तभी आप आप लोग इस मंत्र में सिर्फ मंत्र के जाब करना है, ना कोई हवन करना है, ना कोई टोटका प्रयोग इसके साथ करना है, ये मंत्र, खुदी में इतना ही चमतकारी मंत्र है, आप लोग का हर मनोकामना पूर्ण करेगा, मंत्र का अनुष्ठान कैसे करना है, आगे मैं आप पता रहा हूं आप लोग ध्यान से धहरेपुर्वक वीडियो को एक बात देखिए संपुनों प्रोसेस वीडियो का अंदर मेलेगा मंत्र से नीचे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा आज का कॉंटेंट अगर आप लोग को पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें शेयर को जरूर दबाई चलिए मैं आज का कॉंटेंट सुरू करता हूँ तो मित्रो ये भूतनात मंत्र से बशीकरन प्रयोग इससे पहले आप लोग को कोई नहीं बताएगा आप लोग को ऐसे चीज बताय जाता है जो चीज आप लोग के लिए सहज हो सरल हो हर समय ये ध्यान बटी है प्रयोग बना बटी है ये मंत्र प्रयोग मेरे रचना की वहां नहीं है सास्त्र में सीधा इस मंत्र का प्रयोग दिया हुआ है इस तंत्र का प्रयोग दिया हुआ है हाँ ये हो सकता है तंत्र प्रयोग में कुछ अलग होगा किताबों का प्रयोग और मेरे मंदिन में मनवाशना मनकामनपूर्ण हेतु भगवान से निवेदन करके पूजार्चन करके आईए इस मंत्र का आप लोगों को चाहे तो घर में बैठकर नुष्ठन करें सबसे उत्तम है भगवान भोलेनात के मंदिन में बैठें भायरभ जी का मंदिन में बैठें या कोई भी ऐसा मंदिन नहीं है तो हनुमान जी के मंदिन में बैठकर इस मंत्र का एक हाजार आठ बाट जाप करें संकल्ब आप लोगों को नहीं लेना आता है तो भगवान से हाथ जोड़कर मिनती कीजिए कफल हाथ में रखिए मिनती कीजिए प्रभू मेरे अमुग मनोकामना है अमुग विक्ती से में प्रेम करता हो उस विक्ती को पाने के लिए प्रभू में ये भूतनात का सिद्ध वशीकरन मंत्र का प्रयोग में आज आपके चरणों में बैठकर करना हो प्रभू मेरे मनोकामना पूर्ण करें बस यही है संकल्ब यही मैं मंत्र उचान पूर्बग बोलता हो सालस्कीत बात को बोलता हो आप लोग सीधा सुद्ध मात्री भासा में अपने अपने मात्री भासा में इसी प्रोग को एपलाई करें ये टेक्निक को एपलाई करें ये करने के बाद जो मंत्र है उस मंत्र में नाम लगाने का कोई जरूरत नहीं है उस मंत्र को सीधा सीधा एक हजाट आठ बार रुद्राश के माला से आप लोग जाब कीजिए जाब करने के साथ साथ आप लोग के मन में उस इचित बेक्ती का फोटो होना चाहिए आपके मन में आकर्शन करने के लिए इच्छा होना चाहिए जोड होना चाहिए हाँ उस बेक्ती को मैं अपने यह ऐसा मन में होना चाहिए तब जाकर मंत्र काम करेगा मंत्र आपके सक्ति से ही काम करेगा आपके उठ्जा आपका जो अंदुरनी सक्ति है जो पावार है उस पावार को ही बला सक्ति साली और करके मंत्र चार्ज होता है मंत्र इसी से चार्ज होता है मंत्र कोई बाहर से कोई मिसाल नहीं आ जाएगा अपने इंसान के सरीड में जो सकती है जो पन्चतत्व है जो चक्र है वो चक्र जागरित एक अद्द भुद बलाए रौशनी एक एनर्जी क्रिएट करता है सोच अमझ लीजिए रौशनी के फूर दिए एक आप के नांसम पूरभक आप लोग इस मंत्र का जाप या पाठ या पाठ या अनुष्ठान करेंगे उस बेक्ति को आपके सामने आना ही पड़ेगा चाहे वो कितना भी दूर हो सास समुधर पार कितना भी दूर हो चाहे हो वेक्ति आप लोग के पास उसे आना ही पड़ेगा ये मेरा वाक्ति नहीं है कोई कालपोनिक रातो रात कुछ भी नहीं हो जाता ये भी में मानता हू limit लेकिन आप लोग apply करने में आप लोग को कोई असुभीता तो है नहीं एक पैसा का खर्चना आप लोग को किसी को देना पर रहा है ना मुझे देना पर रहा है ना किसी विक्ति को आप लोग को देना पर रहा है सिर्फ आप लोग को महनत करना पड़ेगा आप लोग ध्यान रखी इस विशह को आप लोग आए तो मेहनत करना पड़ेगा मेहनत नहीं करेगा तो पैसा इंबेस्ट होगा यह दो ही option है दो option में कॉन सा option choose करना यह आपना अपना बिचार है जैसा ठीक लगे वैसा यह option choose करकर आगे बढ़ना मेरे हिसाब से उचीत होगा यह अनुस्ठान संपुन्ण हो जानने के बाद एक ब्राम्हन को भोजन करवाईए एक साधू को भोजन करवाईए जब धी कोई अनुस्टान करे एक ब्राम्हन को एक साधू को जरूर भोजन करवाईए बिना ध्यान बिना दान किये बिना भोजन करवाईए कोई भी अनुस्टान को संपन्न नहीं माना ज भोजन आपने साध्ध और अपने सामर्थ के हिसाब से जरूर करवाए आज मुझे तो लगता है मैं संपूर्ण प्रोसेस आपने आज के इस वीडियो में आप लोगों को बता दिया अगर बाई चांस मेरे से कुछ भी छूटता है तो वीडियो के नीचे कॉमेंट बॉक्स है वह पर जरूर कॉमेंट करें आज का कॉंटेंट अगर आप लोग अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें मैं फिर मिलता आप से नए वीडियो में तब तक घर में नहीं सेव रहिए हरियों दस्त